नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से आप सभी लोगों के अपने YouTube channel extra tips classes पर। SUPER TET 2021 को लेकर के लगातार हम लोग डेली रात को 8 बजे सामाजिक अध्ययन के मोस्टली रिपीटेड क्वेश्चंस को कवर करते हैं। तो इसी क्रम में आज हमारा पार्ट नंबर 8 होने वाला है, ठीक है। तो जल्दी जल्दी से सभी लोग जुड़ जाइएगा और फिर हम लोग शुरू करेंगे टॉप 25 MCQs की सीरीज को। जैसा कि आप सब लोग जानते हो, पर्टिकुलर डे हम लोग कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चंस को करते हैं, तो आज फिर हम लोग टॉप 25 क्वेश्चनों को करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा बार रिपीट हो चुके हैं आपके डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में, ठीक है। तो चलिए सभी लोगों को हाय हेलो नमस्ते। तो सभी लोग जल्दी जल्दी से जुड़ जाइएगा, फिर हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले नंबर के क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, लिखा हुआ है कि वर्ष 1937 में देसी भाषा के माध्यम से बुनियादी शिक्षा देने के गांधी जी के प्रस्ताव का समर्थन करने के लिए शिक्षा सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था। देखिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और हो सकता है कि आप लोगों ने ये प्रश्न जो है वो पहले ना सुना हो, ठीक है, तो कोई बात नहीं, तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये जो है प्रश्न है आप लोगों का। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये जो है आपका कहाँ पर हुआ था, ये वर्धा में हुआ था, ठीक है, वर्धा। तो एक चीज़ और आप लोग याद रखेंगे, तो यहाँ पे गांधी जी ने एक काम किया था, वो काम क्या था कि वर्ष 1937 की बात है, ठीक है, तो महात्मा गांधी जी ने 31 जुलाई 1937 में हरिजन, ठीक, हरिजन जो इनकी एक हरिजन में एक लेख लिखा था जिसमें इन्होंने जोर दिया था कि इस तरीके का एक जो है वो बुनियादी शिक्षा के लिए काम किया जाए। तो उस लेख की वजह से ये जो है आप लोगों को बुनियादी शिक्षा के लिए प्रस्ताव समर्थन करने के लिए शिक्षा सम्मेलन आयोजित किया गया थी, कहाँ, वर्धा में किया गया था। तो ये चीज अगर पूछी जाए कि महात्मा गांधी ने बुनियादी शिक्षा के लिए जो लेख किस में लिखा था, तो आपको क्या याद रखना है बेटा, ये लिखा था हरिजन, ठीक है, हरिजन। बहुत सारे लोग आ, समझते हैं कि हरिजन जो है वो डॉक्टर बी आर अंबेडकर से रिलेटेड, बट नहीं, ये जो है महात्मा गांधी से रिलेटेड, ठीक है, तो इसको थोड़ा सा याद रखिएगा। Now we move on the another question. तो बिल्कुल जो लोग इसका हरिजन दे रहे थे बिल्कुल सही है। हाँ, अगले प्रश्न पे आते हैं। लिखा हुआ है कि हाल ही में गूगल के मुख्य कर्मचारी अधिकारी सीईओ सुंदर पिचाई ने भारत में अगले 5-7 वर्षों में कितने रुपए निवेश की घोषणा की है? 75,000 करोड़, 55, 35 या फिर 45,000 करोड़। तो जो भी आप लोगों को लगता है तो आप जल्दी से बता सकते हैं इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा, ठीक है, तो जल्दी से बताइएगा।
देखो बेटा, यहाँ पे अगर हम आंसर की बात करें तो इन्होंने जो घोषणा की है, ठीक है, सुंदर पिचाई, ये इंडिया से रिलेट करते हैं, ठीक है, आप सब लोगों को पता ही होगा, ये इंडियन है, एक भारतीय हैं और ये काफ़ी गर्व की बात है कि एक भारतीय जो कि गूगल जैसे सबसे बड़े, ठीक है, सर्च इंजन का सीईओ है, तो काफ़ी ये हमारे लिए गर्व की बात है। तो देखेंगे यहाँ पे कुल मिलाकर के पिचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए, ये थोड़ा सा आपका करंट अफेयर्स में क्वेश्चन पड़ जाता है, हमें लगा कि आने की संभावना है तो इसलिए इसको ऐड किया है, ठीक है। आई होप आप लोग अगर ए ऑप्शन कर रहे हो तो बिल्कुल सही हो, ठीक है। तो जो लोग ऑप्शन नंबर ए कर रहे हैं बेटा बिल्कुल सही है। अगला है third, N R E G P, ठीक है, N R E G P का रियल नेम क्या है, मतलब इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। तो बिल्कुल ये सिंपल है, देखिए यहाँ पे आप लोगों ने सुना होगा, यह है आप लोगों का national rural employment guarantee programme, ठीक है। तो ये चीज याद रखेंगे, तो ये है, तो इसको याद रखेंगे, ठीक। यहाँ पे अगर हम बात करें तो सही ऑप्शन जो है वो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक, national rural employment guarantee programme, ठीक। तो जो लोग ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं आप सभी लोगों का सही है। चौथा प्रश्न है हमारा, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? भारत में जो महान्यायवादी होता है उसकी नियुक्ति कौन करता है, ये बताना है आप लोगों को। उच्च न्याय, उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या फिर संसद, विधि मंत्री या फिर राष्ट्रपति, तो कौन करता है? देखो बेटा यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसकी जो नियुक्ति करता है वो कौन करता है, ये कर, कौन करता है? तो यहाँ पे जल्दी जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये कौन करते हैं, ये हैं हमारे राष्ट्रपति साहब, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। और एक बात और पूछी जाती है किस के तहत, ठीक है, तो यहाँ पे जो हो जाएगा आपका वो क्या होगा, अनुच्छेद छिहत्तर एक के तहत, ठीक है। अनुच्छेद छिहत्तर एक के तहत महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करेगा, राष्ट्रपति करेगा, ठीक। तो जो लोग ऑप्शन नंबर फोर राष्ट्रपति दे रहे हैं आप सभी का बिल्कुल ठीक है। पांचवें नंबर का प्रश्न है कि खलीफा से प्रतिष्ठापन पत्र मांगने और प्राप्त करने वाला पहला सुल्तान कौन था? ऑप्शन है आप लोगों के इल्तुतमिश, बलबन, फिरोज तुगलक या फिर अलाउद्दीन खिलजी। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, खलीफा से प्रतिष्ठापन पत्र मांगने और प्राप्त करने वाला प्रथम सुल्तान कौन था? अगर इसकी हम बात करें बेटा तो कौन था, आप लोगों को बताना है। देखिए तमाम ऑप्शन है और ये मेडिवल हिस्ट्री से आप लोगों ने पढ़ी होगी, तो यहाँ पे जो सही आंसर है इल्तुतमिश, ठीक। कब ये बात है बारह सौ उनतीस की, तो ये चीज भी आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है। दिनांक भी याद, मतलब जो ईयर है वो भी आप लोगों को याद रखनी है। तो यहाँ पे दो चीजें पूछी जाती हैं कि पहला तो प्रतिष्ठापन पत्र मांगने और प्राप्त करने वाला पहला सुल्तान कौन था दिल्ली का, ये था इल्तुतमिश। इसके अलावा अगर पूछे कब, तो आपको क्या याद रखना है, वन टू टू नाइन, ठीक है, तो याद रखिएगा।
अगला है आप लोगों का छठवां, लिखा हुआ है केंद्र सरकार द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार जून 2020 में खुदरा महंगाई दर कितनी पहुंच गई? 5.87 परसेंट, सेवन पॉइंट एट सेवन, फोर पॉइंट एट सेवन या फिर नाइन पॉइंट एट सेवन परसेंट। तो आप लोगों को क्या लगता है, इसका आंसर जल्दी से दीजिएगा। देखिए ये आना चाहिए, ठीक है। जून 2020 की बात है, ज़्यादा पुरानी नहीं है, और करंट अफेयर्स भी जो पूछे जाते हैं लगभग एक से डेढ़ साल के आसपास के पूछ लिए जाते हैं। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये है आप लोगों का 7.87 परसेंट, ठीक। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे सात दशमलव सतासी परसेंट। जो लोग ऑप्शन नंबर बी कर रहे हैं बेटा सी नहीं होगा, जो लोग डी दे रहे हैं वो भी नहीं होगा, option number B is correct, तो इसको थोड़ा सुधारिएगा। सातवां प्रश्न, हाल ही में भारतीय रेलवे ने कब तक रेलवे को ग्रीन रेलवे बनाने की घोषणा की है? ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है आपके पास में, 2050, 45, 30 या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्या लगता है, जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा, टाइम मत लगाया करो बेटा। देखो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे 2030 तक, ठीक है, what I think this is a impossible because there are so many plans of our government जो कि फेल हुए हैं, जैसे कि स्वच्छ भारत अभियान, ठीक है, मतलब कोशिश जोरों शोरों पे की गई, बट वी आर इंडियंस, हम लोग इतना ज़्यादा सीरियस नहीं लेते हैं, ठीक है। तो 2030 में ये आ, सरकार का कहना है कि जितने भी रेलवे हैं और मतलब रेलें चलती हैं उन सबके ग्रीन रेलवे बनाने की घोषणा की है। ग्रीन रेलवे से मतलब है कि अभी जो आ, मतलब कि पॉल्यूशन रेलों के द्वारा किया जाता है, जैसे आपको मालूम है कि डीजल से रेलें चलती हैं, ठीक है, इंजन वो धुआं वाले होते हैं, मतलब जो आ, पेट्रोल वगैरह डीजल से चलते हैं ना, तो उनको चेंज करके इलेक्ट्रो कुछ ऐसा करने वाले हैं, तो उसका मतलब है ग्रीन रेलवे, ठीक है, जिससे कि मतलब अपना ग्लोबल वार्मिंग पर असर ना पड़े, तो ऐसे समझ लो। आठवां है प्रश्न, तो जो लोग इसका दे रहे थे सी बिल्कुल सही है। अगला है कि केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान मतलब सी एफ टी आर आई कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो C F T R I क्या है पहले तो ये जान लीजिएगा आप लोग। इसका फुल फॉर्म होता है central food technology research institute. क्या होता है? Central food technology research institute. ये कहाँ पर है आपका? ये है आपका मैसूर में, ठीक है। तो याद रखेंगे मैसूर। अगर आप सीधे से मैं पूछूं इसकी ट्रिक क्या होगी बेटा, ठीक है, बहुत सारे बच्चे चिल्लाते रहे ट्रिक क्या होगी, ट्रिक क्या होगी, और वो लोग भी सुन लें जो कि नोट्स को छाप छाप करके कॉपी करके बनाते हैं, ठीक है। तो बेटा ऐसे नहीं पढ़ाया जाता। देखो यहाँ पे अगर हम बात करें खाद, ठीक है, इसको कैसे याद रखना है वो कभी नहीं बता पाएंगे जो आपको किताबों से पढ़ाते हैं और जिनको कह के हैं कि हमारे भैया हमारे भैया, ठीक है। तो भैया जी देखो, पढ़ाने का तरीका not only for a cut copy paste, इसे टीचर को खुद आना चाहिए, ठीक है।
तो देखो यहाँ पे अगर बात करें बेटा, इसको कैसे याद रखो बेटा, अगर मैं पूछूँ आपको कि हमारे जो खेत होते हैं, ठीक है, हमारे जो गाँव वाले होते हैं वो खेत में, खेत में क्या डालते हैं, ठीक है, तो क्या डालते हैं, मसूर, ठीक है, मसूर की खेती, ठीक है, खाद, यहाँ पे खाद जो है वो खाद डालना खेतों में मशहूर है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जो आजकल की खेती होती है वो सारी सारी खादों पे होती है, ठीक है, और खाद नहीं डालोगे तो क्या हो जाएगा, पैदावार उतनी अच्छी नहीं होगी। तो आजकल पूछा जाए तो किसान किसान जाता है कि भाई जानता है कि खेतों में खाद बहुत डाली है, ठीक है, खाद बहुत ज़्यादा मशहूर है, ठीक है, तो मशहूर से याद, याद रखना है मैसूर, ठीक है। तो चलिए अगले पे आते हैं हम लोग। अगला है आप लोगों का नमा प्रश्न, लिखा हुआ है यहाँ पे कि परिवेश ह्रास दर कितनी होने पर परिवेश वायु स्थिर होती है, बताइएगा आप लोग पढ़ करके, फिर मैं बताता हूं आप लोगों को, ठीक है, जल्दी बताएंगे आप लोग क्या होगा तो बताएंगे आप जल्दी। चार ऑप्शन है आप लोगों के। देखिए यहां पे अगर हम बात करें परिवेश ह्रास दर जो है आपकी, तो आ, होने पर परिवेश वायु स्थिर होती है, तो यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे आप लोगों का क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, मतलब सब एडियाबेटिक, तो ये चीज याद रखेंगे, ठीक है, तो सब एडियाबेटिक, तो ये चीज याद रखेंगे। जो लोग ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं आप सभी लोगों का बिल्कुल सही है, ठीक है, तो ये चीज याद रखेंगे। और एक चीज और बता दूं आप लोगों को कि एक प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है, मैं बोलना मतलब ये बताना पड़ेगा, ठीक है, इसको याद रखो। यूपी स्पेशल में एक प्रश्न पूछा जाता है आप लोगों से कि अफीम की खेती कहां पर होती है, ठीक है, अफीम की खेती कहां पर होती है। तो बेटा अफीम की खेती अगर मैं पूछूं तो कहां पर होती है, अगर आप लोगों को पता है तो बता दीजिए। अफीम की खेती मैं बताता हूं कहां पर होती है। देखिए अफीम की खेती जो होती है वो कहां पर होती है, वो होती है बाराबंकी में, ठीक है, कहां पर होती है, बाराबंकी में होती है। और इसके याद रखने की ट्रिक क्या, देखो आप लोग मैं बताऊं, देखिए अफीम जो होती है वो आप लोगों को पता है दिमाग को चकरा देती है, ठीक है, तो दिमाग को चकरा देती है। तो अफीम खाने के बाद में, अफीम और भांग सुना है, भांग तो सुनी है ना आप लोगों ने, भांग, तो भांग जो होती है उससे खा करके लोग क्या करते हैं, बंदरों जैसा बर्ताव करते हैं, ठीक है, मतलब उछल कूद मचा देते हैं। तो अफीम खाने के बाद में लोग कैसा बिहेव करते हैं अगर मैं पूछूं तो आप क्या कहोगे sir, just like as monkey, ठीक है, मंकी से याद रखना बाराबंकी। तो एक एडिशनल इंफॉर्मेशन बता दी, इसे कहते हैं ट्रिक। ये आप लोगों को किताबों में नहीं मिलेगी, किताबों में तो वही लिख देंगे कि अफीम बाराबंकी, तो बाराबंकी नहीं होती है। अब आप लोगों को याद क्या रखना है, आप लोगों को याद रखना है कि बारह, अगर मैं पूछूं मंकी कहाँ मिलते हैं तो आप क्या कहोगे, बाराबंकी में, ठीक है। तो मतलब अफीम खाने के बाद में लोग कैसे बिहेव करते हैं, जस्ट लाइक मंकी, मंकी से बाराबंकी, बस खत्म। ये आ सकता है, ठीक है, यूपी पीसीएस में पूछा गया था, ये मजाक नहीं कर रहा हूं, रियलिटी है, नहीं तो आप यूट्यूब सॉरी गूगल पे जाके सर्च कर लेना, ठीक।
और ये कहीं से किताबों से नहीं टीपा है, ठीक है, टीपने वाले बहुत सारे लोग हैं जो एक चिल्लाते रहते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत में प्रायद्वीपीय नदी से संबद्ध सबसे ऊंचा निकास बेसिन कौन सा है? प्रायद्वीपीय नदी से संबंध सबसे ऊंचा निकास बेसिन कौन सा है? देखिए अगर हम इसकी बात करें बेटा तो यहां पे सही आंसर क्या होगा आप लोगों को देना है, महानदी, गोदावरी, कृष्णा या फिर नर्मदा। तो तमाम ऑप्शन है आप लोगों के पास में। यहां पे जो सही ऑप्शन होगा वो होगा कृष्णा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी कृष्णा। और अगर हम बात करें कितनी ऊंचाई है इसकी, ये है 1738, ठीक है, मीटर। हर चीज की ट्रिक नहीं होती है पर मैं बना सकता हूं, ठीक। तो यहां पे होती क्या है आप लोगों का, एक साथ अड़तीस आदमी, ठीक है, तो ये याद रख लो 17438, ठीक है, 1738, तो याद रखेंगे। अगला प्रश्न है आप लोगों के लिए ग्यारहवां, लिखा हुआ कि लाल चने में कौन सा एंजाइम मिलता है? लाल चने में कौन सा एंजाइम जो है वो मिलता है? देखिए अगर हम बात करें यहाँ पे तमाम ऑप्शन है, यूरियस, जाइमेस, माल्टोज या फिर डाइस्टेश। तो क्या होगा यहाँ पे, तमाम ऑप्शन है, बताइए। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें बेटा सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, डाइस्टेश। तो ये चीज याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर डी जो है वो आप लोगों का सही हो जाएगा। तो यहाँ पे केवल आप लोगों को ये याद रखना है, ठीक है, तो यही याद रखना है, तो याद रखेंगे। तो जो लोग ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं आप सभी लोगों का सही है। तो आप लोगों को मैं बता दूं, देखो SUPER TET केवल किताबों से पढ़ करके, नोट्सों से पढ़ करके क्रैक नहीं होता है, इसके लिए आप लोगों को और भी चीजें आनी चाहिए, ठीक, जो कि नॉट ओनली फॉर नोट्स। ये अच्छी बात है, मैं मानता हूं कि आप लोग फॉलो करते हो, ठीक है, एक आइडल मानते हो, जो भी हैं आपके भाई हैं, बहन हैं, जो भी हैं, ठीक है, जिनके बारे में मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं, अच्छी बात है, मैं रेस्पेक्ट करता हूं, देखिए। बट आप ये भी मानिएगा कि केवल और केवल उन्हीं को एक मान लो कि वो पढ़ लिया जाएगा तो क्रैक हो जाएगा, बेटा ऐसा नहीं है, ये भी आप समझ जाइएगा, ठीक है। तो ये अगला प्रश्न है आप लोगों के लिए, किस कर को वर्ष 1994-95 में छोटे रूप में लागू करने के बहुत समय बाद संवैधानिक दर्जा दिया गया? सीमा शुल्क, कॉर्पोरेशन कर, सेवाओं पर कर या फिर आयकर। देखिए यहां पे अगर हम बात करें तो यहां पे क्या हो जाएगा आपका, तमाम ऑप्शन है, जल्दी दीजिएगा। यहां पे है आपका ऑप्शन नंबर सी, मतलब सेवाओं पर कर, ठीक है। तो सेवाओं पर कर जो है वो उन्नीस सौ चौरानवे से पचानवे में छोटे रूप में लागू किया गया था और बहुत समय बाद इनको संवैधानिक दर्जा जो है वो दिया गया था, ठीक है। तो ये चीज आप याद रखिएगा, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है चीज, ठीक।
और अगर मैं बता दूँ इसे कब दर्जा दिया गया था तो इसे जो है वो वित्त अधिनियम 2003 में जो है वो दर्जा दिया गया था, ठीक है, अध्याय फाइव ए के द्वारा, ठीक, अध्याय फाइव ए के द्वारा दिया गया था। तो ये चीज भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो अगले प्रश्न पर आते हैं हम। वित्त अधिनियम 2003 अध्याय पांच ए के द्वारा दर्जा दिया गया था, ठीक है। जो लोग दे रहे थे इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, ठीक। अगले प्रश्न पे आते हैं हम लोग थर्टींथ, लिखा हुआ है कैबिनेट मिशन भारत में कब आया? स्टार बना लो, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए कैबिनेट मिशन की अगर हम बात करें तो कैबिनेट मिशन भारत में कब आया? तमाम ऑप्शन है आपके पास, 1943, 1944, 1945 या फिर 1946। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो कैबिनेट मिशन जो है वो भारत में कब आया है? ये जो आया है 1946, जो लोग दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। और इसके सदस्य और थे, वो चीज़ आप लोगों को याद रखनी है। ये आपको सीधे सीधे लूसेंट पर मिल जाएगा। ये कौन कौन थे? देखो इसके जो नेतृत्व किया था वो किसने किया था? लॉर्ड पैथिक लॉरेंस ने, ठीक है, ये इन्होंने तो किया था इसका नेतृत्व। और इसके सदस्य थे स्टेफोर्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर, ठीक है, स्टेफोर्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर इसके सदस्य थे। तो ये आप लोगों को सीधे सीधे लूसेंट में मिल जाए, इसीलिए मैं बोलता हूं कि लूसेंट ज्यादा फॉलो करो। तो जो लोग ऑप्शन में डी दे रहे हैं बिल्कुल सही है। अगला है फोर्टीन्थ, लिखा हुआ है कि संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? प्रस्तावना में, भाग तीन में, भाग चार में या फिर भाग एक में, ठीक है। देखिए यहां पे अगर हम बात करें तो इसको कहां पे देखा जा सकता है? इसको जो देखा जा सकता है ये प्रस्तावना में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए प्रस्तावना में देखा जा सकता है। तो आप लोगों को याद रखना है option number A is correct, ठीक है, प्रस्तावना। तो जो लोग ऑप्शन ए दे रहे हैं बहुत अच्छी बात है। अगला है पंद्रहवां, लिखा हुआ है निम्नलिखित में से क्या ऑक्सी एसिड नहीं बनाता है? सल्फर, क्लोरीन, नाइट्रोजन या फिर फ्लोरीन। देखिए ऑक्सी एसिड नहीं बनाता है सल्फर, क्लोरीन, नाइट्रोजन या फिर फ्लोरीन, ठीक। देखिए ऑक्सी एसिड नहीं बनाता, अगर हम इसकी बात करें तो क्या नहीं बनाता है, ठीक है, कौन नहीं बनाता है? तो फ्लोरीन जो है वो ऑक्सी एसिड नहीं बनाता है, ऑक्सी एसिड, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो जो लोग पंद्रह में का डी दे रहे हैं बिल्कुल सही है। अगला है आप लोगों के लिए सोलहवां, लिखा हुआ है केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार निम्न में से कौन सा देश वित्तीय वर्ष 2019 से 20 के दौरान भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार बना हुआ है? अमेरिका, नेपाल, चीन या फिर रूस। ठीक, तो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार बना हुआ है। देखिए अगर इसकी हम बात करें तो ये क्या है आप लोगों का, ये है आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, अमेरिका बना हुआ है। तो जो लोग सोलहवें का ए कर रहे हैं आप सभी लोगों का सही है।
अगला है सेवनटीन, लिखा हुआ है कि ब्लोडन द्वारा हिलाया गया द्रव किसके कारण स्थिर हो जाता है, ठीक है। ब्लोडन द्वारा हिलाया गया द्रव किसके कारण स्थिर हो जाता है? घनत्व, सतही तनाव या फिर शयनता। शयनता का मतलब होता है बेटा विस्कोसिटी, ठीक है, विस्कोसिटी बोलते हैं इंग्लिश में। अभिकेंद्रित बल तो किसके कारण हो जाता है ये बताना है आप लोगों को। अच्छा प्रश्न है, देखिएगा ये <clears throat> यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो जो लोग ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं सयानता, वो बिल्कुल सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला है आप लोगों के लिए प्रश्न अट्ठारहवां, लिखा हुआ कि सामूहिक खपत से क्या तात्पर्य होता है? घरेलू खपत या फिर व्यक्तिगत खपत या फिर स्व खपत या फिर देश के नागरिकों द्वारा की गई खपत। तो ये प्रश्न अभी कुछ ही दिनों पहले हुआ था किसी क्लास में, मुझे याद नहीं है, तभी मैं बोल रहा हूँ कि जीएस में कुछ सिलेक्टेड ही क्वेश्चन है, तो उनको कंप्लीट अगर आप लोग कर लेते हो तो उसके बाद क्वेश्चन का रिपीटेशन चालू हो जाता है, ठीक है। देखिए सामूहिक खपत से जो तात्पर्य होता है उसका क्या होता है, ये है आपका देश के नागरिक द्वारा की गई खपत, ऑप्शन नंबर डी, ठीक। तो जो लोग डी दे रहे हैं अट्ठारहवें का बिल्कुल सही है। उन्नीसवां प्रश्न है, लिखा हुआ है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने रोको टोको अभियान की घोषणा की। तो सबसे पहले ये समझ लो कि रोको टोको अभियान क्या था। देखिए कोरोना पीरियड चल रहा है, आप लोगों को पता है, all of you know about this. तो कोरोना जो चल रहा है आप लोगों का, तो कोरोना में जो लोग जो हैं मास्क नहीं पहन रहे थे, तो उनको रोकने टोकने के लिए कि भैया मास्क क्यों नहीं पहन रहे हो आप, ठीक है, रोको टोको, रोको टोको, बहुत सारी भीड़ जा रही है, ठीक है, मान के चलो भीड़, बहुत सारी भीड़ जा रही है, भीड़ जा रही है, भीड़ जा रही है, ठीक है, यहाँ पे आदमी जा रहे हैं भैया, मध्य में कुछ आदमी जो हैं वो मध्य में, मध्य से गुजर रहे हैं बिना मास्क के, ठीक, बिना मास्क के गुजर रहे हैं, चार पांच आदमी गुजर रहे हैं, तो इन आदमियों को रोकने टोकने के लिए, क्योंकि मध्य से गुजर रहे थे, तो इनको रोकने के लिए एक अभियान चलाया गया मध्य प्रदेश ने, ठीक है। तो रोको टोको कहाँ से गुजर रहे थे? मध्य से, तो मध्य से गुजर रहे थे तो मध्य प्रदेश, ठीक है। रोको टोको क्यों रोको, अगर मैं पूछूं बेटा लोगों को क्यों रोका टोका गया था, तो आप क्या कहोगे सर वो इसलिए रोका टोका गया था क्योंकि वो बहुत भारी, बहुत भीड़ भाड़ जगह से मध्य से गुजर रहे थे और बिना मास्क के पहने थे, तो मध्य से मध्य प्रदेश, ठीक है। तो भैया जी वाले सुन लो, Madhya Pradesh option number D, ठीक, option number D is correct. और <laughs> चंद्रा इंस्टीट्यूट इलाहाबाद के नोट्स कॉपी किए बहुत सारे लोगों ने, बीसवां, ठीक है, जो अपने बताते हैं। अगला बीसवां प्रश्न है कि भारतीय संविधान का के कौन से अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा, प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा, ठीक है। अपने स्टेट के राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल जी, ठीक है। तो यहाँ पे है आर्टिकल 152, 153, 151 या फिर 154। देखो बेटा यहाँ पे अगर हम आंसर की बात करें तो यहाँ पर जो हो जाएगा आपका क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, अनुच्छेद एक सौ तिरपन, ठीक है, तो जो लोग 20 में का वी दे रहे हैं, मतलब आर्टिकल 153, आप सभी लोगों का बिल्कुल सही है, यहां पे होगा अनुच्छेद एक सौ तिरपन। ठीक, इक्कीसवें नंबर का प्रश्न है, तो लिखा हुआ है कि हमारे शरीर में त्वचा की सतह के नीचे मौजूद वसा किसके विरुद्ध अवरोधक का कार्य करती है? शरीर से ऊष्मा की क्षति, शरीर के अनिवार्य द्रवों की क्षति, या फिर शरीर से लवण की क्षति, या फिर पर्यावरण से हानिकारक सूक्ष्म जीवों का प्रवेश। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये जो है शरीर के शरीर में त्वचा की सतह मौजूद वसा सतह जो मतलब अपनी जो स्किन है, ठीक है, स्किन के नीचे जो चर्बी है वो किससे अब बता बचा ये बताओ। तो यहाँ पे है शरीर से ऊष्मा की क्षति, मतलब कि हमारी जो बॉडी की हीट है उसको प्रोटेक्ट करती है। अगर ये नहीं होगा तो बॉडी की हीट नहीं होगी, हीट नहीं होगी तो वैसे भी हम मर जाएंगे। आप लोगों को पता है ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है आजकल, तो ठंड की वजह से तो हम लोग ये जैकेट वगैरह पहनते हैं, ठीक है, तो समझ लो। तो इक्कीस का ये दे रहे हैं, आप सभी लोगों का सही है। बाईसवां प्रश्न है, लिखा हुआ है कि आर्य आर्य पूर्वों के साथ अपने संघर्षों में सफल रहे क्योंकि, लिखा है ऑप्शन नंबर ए उन्होंने बड़े पैमाने पर हाथियों का प्रयोग किया। नंबर दो है कि वे अधिक लंबे और अधिक बलवान थे। तीसरा है वे एक उन्नत शहरी संस्कृति से थे। चौथा है उन्होंने घोड़ों द्वारा चलाए जा रहे रथों का प्रयोग किया था। तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, मतलब उन्होंने घोड़ों द्वारा चलाए जा रहे रथों का प्रयोग किया था। ठीक, तो ऑप्शन नंबर डी जो लोग दे रहे हैं, ऑप्शन नंबर डी बाईसवें का डी बिल्कुल सही है आप लोगों का। तो इसी तरीके से दीजिएगा और टारगेट रखो कि अगर मैं 25 कराता हूं, अगर मैं 30 कराता हूं तो उसमें से हाफ तो आपके सही होने चाहिए। ठीक, अगला प्रश्न है आप लोगों का ट्वेंटी थर्ड, लिखा हुआ है कि लाहौर षड्यंत्र मामला किसके विरुद्ध रजिस्टर किया गया था? बी डी सावरकर, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद या फिर अरविंद घोष। तो ये जो किया गया था किसके खिलाफ किया गया था लाहौर षड्यंत्र केस? देखिए ये आपका जो किया गया था आ, कब किया गया था? ये किया गया था आपका 1928 में, और ये किया था भगत सिंह के खिलाफ। क्यों किया गया था आपको मैं बता दूं, ये किया गया था किसके खिलाफ, इन्होंने भगत सिंह ने सांडर्स की हत्या कर दी थी, ठीक है, सांडर्स की हत्या कर दी थी, तो उसकी वजह से जो है वो इनके खिलाफ जो है लाहौर षड्यंत्र मामला रजिस्टर किया गया था। ऑप्शन नंबर क्या होगा यहाँ पे, वी, बिल्कुल भगत सिंह जो लोग दे रहे हो ऑप्शन नंबर बी आप सब लोगों का सही है, ठीक है।
ठीक है, तो एक बात और याद रख लो, ठीक, देखो एक ट्रिक बता देता हूं, बहुत सारे लोगों को नहीं याद होता है कभी कभी, तो कोई बात नहीं। देखो आप लोगों को पता है कि लाहौर, ठीक है, लाहौर कहाँ पे पड़ती है? पाकिस्तान में पड़ती है, ठीक है। तो पाकिस्तान में जब लाहौर पड़ता है तो अपने मोदी जी ने, मोदी जी पता है हर जगह कुछ ना कुछ कारनामा कर देते हैं, अब तो मोदी योगी जी हैं, ठीक है, आ, तो ये मिरेकल कहीं भी कर सकते हैं, जो नहीं होता वो इनके शासनकाल में होता है। तो इन्होंने क्या किया, लाहौर में भागवत करा दी, ठीक है, लाहौर में भागवत करा दी। तो भागवत से आप लोगों को क्या याद रखना है, भगत सिंह, मेरे ख्याल से किसी को भी प्रॉब्लम नहीं होगी अगर लाहौर में भागवत हो जाएगी, ठीक है। तो ना तो <laughs> तो याद रखेंगे। और ये याद रखना अफीम कहाँ पे, कहाँ पे होती है, बाराबंकी में, ठीक है, तो याद रखेंगे ये होगा भगत सिंह, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी, लाहौर में भागवत कहाँ पे हुई मैं पूछूं तो सर कहोगे, आप लोग कहोगे लाहौर में, तो याद रखना लाहौर षड्यंत्र ऐसे याद कर लो, ठीक है। अगला प्रश्न है आप लोगों का 24 लिखा है कि भारत के संविधान में शामिल राजनीति के निर्देश सिद्धांतों के की अवधारणा किसके संविधान से ली गई है? नीति निर्देशक सिद्धांत कहाँ से लिए गए हैं? सिंपल प्रश्न है, ठीक है। तो ये अगर हम बात करें ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, कनाडा या फिर आयरलैंड। तो बिल्कुल जो लोग ऑप्शन नंबर डी मतलब आयरलैंड दे रहे हैं तो बिल्कुल सही है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, आयरलैंड जो है वो सही हो जाएगा। तो जो लोग आयरलैंड दे रहे हैं तो ये चीज़ याद रखेंगे। और नीति निर्देशक तत्व कितने आ, मतलब आर्टिकल में आते हैं, आर्टिकल 36 से लेकर के इक्यावन तक आते हैं, तो ये चीज़ भी याद रखना, 36 से इक्यावन, ठीक है। अब देखो अगर मैं पूछूं इसकी ट्रिक मैं बताऊं कैसे याद कर लो, वैसे मतलब बहुत सारे लोगों ने चंद्रा वालों की कॉपी कर रखी है, मतलब <laughs> सॉरी पॉलिटी की कॉपी कर रखी है और मैं बोलना नहीं चाहता हूँ। तो देखो अपनी खुद की बनाओ तो बात मानी जाए, ठीक है, कट कॉपी पेस्ट तो कोई भी कर देता है। और देखो यहाँ पे बुरी मानने वाली बात नहीं है, देखो किसी किसी की आदत होती है, ठीक है, मैं ब्लेम नहीं करता हूँ कि आपको नहीं आता तो ये आपकी गलती नहीं है, ठीक, आप मतलब टीप टाप करके हो जाते हो। देखो राजनीति के निर्देशक सिद्धांतों की अवधारणा कहाँ से ली गई, देखिए मोदी, मोदी जी का युग है, ठीक है, और राज्य में, हमारे राज्य में योगी जी का युग है। अब योगी जी का युग है वो बिल्कुल आयरलैंड बना रखा है, मतलब आयरन का लैंड बना रखा है, ठीक है। आयरन जैसी नीतियां जो होनी चाहिए, लोहे जैसी कड़क होनी चाहिए, लोहे जैसी मजबूत होनी चाहिए। तो राज्य की नीति कैसी होनी चाहिए, लोहे जैसी, लोहे को हिंदी में क्या कहते हैं, आयरन, तो ये हो जाएगा आप लोगों को आयरन जैसी, ठीक है। तो आयरन से आयर, आयरलैंड, ठीक है, जबरदस्ती की है बट काम कर जाएगी। चलो अगले पे आते हैं। पच्चीसवां प्रश्न है, लिखा है कि सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था, बताइए।
तो बहुत बार ये क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है अब तक के तमाम पेपर्स में, तो आप लोगों को बताना है कि सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष जो है वो पारित हुआ था। देखिए अगर हम इसकी बात करें तो बिल्कुल सिंपल है, यहाँ पे हो जाएगा आप लोगों का 2005 से, ठीक है, 2005 में राइट टू इंफॉर्मेशन जो है वो पारित हुआ था 2005 में, ठीक। तो 2005 जो लोग दे रहे हैं 25 में का बी, तो यहाँ पे आप लोगों का सही हो जाएगा, ठीक है। तो 25 का बी जो लोग दे रहे हो, ऑप्शन नंबर बी आप सभी लोगों का सही है। तो चलिए अब मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.